हेलो गाइज, आज मैं एक वीडियो लेकर आई हूँ उन लोगों के लिए जो की पतले हैं वो थोड़ा सा वेट गेन करना चाहते हैं जो अंडर वेट है और जो जिनको एक्साइज बगारा नहीं करनी जो चाहते हैं कि कुछ ऐसी पूर आइटम्स हो जिनसे वो घर पर ही इसक्रीशन होने वाली है सो बेसक्रीट टॉपिक इस हाँ टू गें वेट आज मैं अपको कुछ ऐसे पूर आइजंस बताऊं कि जिनके अपनी डाइट में अगर आप उनको आड करते हो तो आप फैट गें कर सकते हैं अगर आप अच्छी डाइट लेते हैं तो अगर आप तो फिर आप पतले ही रह जाओगे तो इसलिए बैर है कि आप टाइम रहते हैं अपनी डाइट अच्छी कर लें सिरफ एक ही फूड का नहीं बताऊंगी रह बाग सेवनी डाइट में बताऊंगी अगर आप चाहे तो सारे आप कर लीजिया अगर नहीं तो कोई भी आपको जो अच्छे लगते हैं जो खाने में पसंद हैं वह आप अपनी डाइट में आप कर सकते हैं सो लेट सिर्फ रैस राइस का सिर्फ एक कप जो qi 158 ग्राम्स का होगा और यह आपको 204 क्यलरिय्स प्रवाईट करता है और 44 ग्राम्स कार्पस और बेल चली अगर आप जादा की सौकीन है तो आको जादा खाना चाहिए वैसी तो अगर आप जादा काने के शौकीन है तो पतले नहों थे सो वैसे एक बात करते हैं कि अगर आप आपको फैट गेन करनी है तो आपको थोड़ा अपना खाते हो उसे थोड़ा जादा खाना होगा तभी आप फैट गेन कर सकते हो सबसे यह में चीज होती है कि आप पहले अपनी खाने की जो भूख है उसको भी और कोशिश कीजिए कि जहां आप एक दिन में तीन बार या कुछ लोग होते हैं दिन में दो बार ही खाना खाते हैं तो अगर आप तीन बार भी खा रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि आप दिन में पांच बार खाना खाएं तो उससे भी आपको वेट गेन करने में बहुत ही बेनेफिट होगा आप जल्दी से जल्दी वेड गिन कर देखिंगे आपको फैट मिल जाएगी उससे राइस में थाउजन कैलरी जाती है और सोडियम पाया जाता है 500 तो थाउजन एमजी और इसमें फैट पाया जाती है 22 ग्राम्स और इसमें सैश्रीटिट फैर होती है जो कि 5.5 ग्राम्स होती है और 0-100 mg of cholesterol और यह सब ही चीज़े आपको वेड गिन करने में बहुत ही हल्फुल रहती है तो निक्स वी हैव इस नट्स नट्स और बटर्स नट्स आपको आपकी लिए पर्फेक्ट चॉइस है इस लोगिं तो गैन वेट वाइट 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 आपको जिस ताइब के भी आम ड्राइब शाटे रहते हैं क्योंकि भी ड्राइब कर हैं पाती है कर सकते हैं just a cup 1 4th cup आपको 170 calories प्रोवाइड करता है इसमें 6 grams of protein होती है 4 grams इसमें fiber पाया जाता है 15 grams of healthy fats होते है आप ड्राइ फूट्स को as a snack भी ले सकते हैं आप इनको किसी भी टाइप ले सकते हैं जैसे मर्जी आपको बस इनको खाना ही है और कुछ इनकी कोई recipe नहीं होती और अगर आपको नट्स नहीं खाने अच्छे लगते तो आप चाहते हैं कि आप इने किस लगे से डिपरेंट पे में अपने डाइट में तो आप नट्स बटर भी ले सकते हैं नट्स बटर होते हैं सबको पता होता है उसके बार में तो आप ऐसे अपनी स्मूधिस में आड़ कर सकते हैं अपने शेक में आड़ कर सकते हैं जैसे मर्जी आप इसको ले सकते हैं इसको लेने का एक और वे हैं जैसे आप होल गें ब्रेड लीजिए उसके उपर एक डो स्कूप पीनट बटर के जाद करें या पर कोई भी पटर रखा फो उट्राप को अपनरा सकते हैं बातर के साथ साथ अब भनी बी आध कर सकते हैं अगर आप लाइन के लिफ प्रकार लेते हैं तो उसमें भी स्कॉर अब अब कर सकते हैं अगर इसका ज्यादा यूज करते हैं तो आपको 588 कैलोरीज मिलती हैं यह आपको कलेस्टेरोल रियूस करने में भी बहुत ही जादा बैनिफिशल रहता है पीनट बटर और नट बटर जो भी आपको अच्छा रगता है इन में से कोई भी अगर आप ले रहे हो तो आपको इसका एक और ब नीद ना आने की प्रॉब्लम है हो सकता है किसी तरह की टेंशन हो तो उस टेंशन की वज़े से अगर आपको नीद नहीं आती है तो यह तरह का इसमें नेश्रल स्लीप कैमिकल पाया जाता है जिससे कि आपको बहुत ही बढ़िया नीद आती है इसके बाद मार बस एक और फ के स्पेशली डेड मीट के बेस्पार बेस्ट मसल बीद इसमें अमीन असित की हल्प करता है ने मसले टिसू को बनाने में रैद मीट इससे कि एक्सलिक मसले जाब गांग मसलिवे के बढ़ defense, प्रॉब्लम होनट इसमें एसमें एमिन थीज प्रोड जाइब बाने में एक तो तो वीक में 2-3 टाइम्स मीट लेना होगा अगर आक फैट गिन करना चाहते है तो क्योंकि अगर आप जादा रेड मीट लेंगे तो वो आपकी हल्थ के लिए बैड हो सकता है इसलिए बोली हूँ कि आपको जादा नहीं खाना वीक में 2-3 टाइम्स इनफ है इसका सच से सिंप में अच्छा लगता है तो आपको इसका मैक्समिमम 70 ग्राम्स की ही कंजमिशन करनी है इससे जादा अगर खाओगे तो फिर आपके लिए सही नहीं होगा इसकी एक और बात होती है कि जब भी आप रेड मीट को करते हो तब इसको जादा हाइफलेम पर नहीं बनाना होता क्य बनाना होता जहिसा आपको प्रेड मीट का नियो अगर पी चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी वेट करें तो एड की जीम अपनी डाइट में। एड मीट फिष तर नेक्स और मारे बास एक और इंगडियिंत है जो कि लिए है स्पेशली ये है पोटेड़ों जो कि हर घर में हर वक्त अवेलेबल रहता है पड़ेडोस जो होते हैं वो आलमोस्ट सभी को अच्छे लगते हैं क्योंकि इसका टेस्टी इतना वॉंडरफुल होता है आप इसको बहुत ही सारे इसके वेजन जिससे आप इसको अपनी डाइट में आइड कर सकते हैं अगर इसमें फाइबर की मात्रा बहुत जाए जाती है यह आपकी डिजेशन को इंप्रूब करता है जिससे आपको और जादा बूप लगती है तो आप उसमें आड कर आ सकते हैं पोटेडोस को आप प्रेंश फ्राइज ले सकते हैं यू कन अलसो आड़ इड़ बाइड बाइड ऐंड स्प्रिंकलिंगिं प्रेंगिं प्रेंग इंडिया मैं तो इंड नीपकर आप बहुत ले सकते हैं तो आप पानाथा बी ले सकते हैं बाइड फाइज इसमें गी उन बटर TO नेक्स्टमरे घृ की इन पाई एटाने अवाला है तो हरसे आई उर बोुत ये इन इंफ इस 26 इसमें कैलरी की मातरह काफी ज्यादा पाइया थे सिद्ड मोनिंग टाइम यह क्योंकि एक सिंगल डेट शींगल डेट का जो होता है उसमेे 66 क्येलरिम जाती है। अगर आपको लिट गून करते तो आप 23G लेजये हैं सैज्ड तो सबस्क्राइद के ज्यादा लें जादा प्रावा मारे वास एक और पूड आटम है ब्रेड होल ग्रेड इसमें काफी सारी मात्रा मैं काभ हाइड्रेड माइड्रा, क्याग ब्रमुच, गजाती ऐसे 300 धाकम है इसमें कवाइडल निहों जिगें टाते हैं और आप में चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्दी पार गिन करें अपना वेट गेंड करें तो आपके लिए बहुत ही बैनिफीशिल रहेगी। आप यसको प्रभिलेता हैं और अब शशाद पास्ता के साथ भी ले सकते हैं अगर आप पास्ता के शुकीन है तो तो हमारे पास एक और फूड आइटम है जो कि है आवोकार्डो यह भी आपको फैट गिन करने में बहुत ही हलफुल रहता है आवोकार्डो अर ग्रेट सोर्स ओवायरमिंट C, E, K and V6 इसमें मैगनेशियम पाय जाता है और इसमें ओमेगा-3 fatty acids होते हैं जो आपको बहुत ही ज प्रिंकल कर सकते हैं तोनक, salt and pepper and if you're looking for more nutritious morning meals try incorporating avocados into your breakfast आप इनको salads में भी ले सकते हैं और आप इनको soups में भी ले सकते हैं इसका एक और secret है आपको इसको as a shake भी ले सकते हैं आपको करना कुछ नहीं है सिर्फ आवोकाडो को blend करना है आप इसको morning time भी ले सकते हैं कोई भी मील ले आप उसमें आड कर सकते हैं इसको just one large avocado provides around 322 calories and 29 grams of fat and 14 grams of fiber try adding avocados to your main meals and और भी कही तरह के dishes जो आप लेते हैं like omelettes and sandwiches so that's all i hope कि आपको जो भी मैंने food items बताई है तो आपको अच्छी लगी होगी तो आप जरूर फॉलो कीजे इन सब चीजों को सारी नहीं तो कोई 2-3 ले सकते हो जो भी आपको इन में से अच्छी लगी हो आप अपनी diet में आड कर सकते हैं ताकि आप जल्दी से जल्दी weight gain कर सकें तो आज के लिए बस इतना ही जल्दी ही मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ आप मुझे comment section में बता सकते हैं कि आपको किस type की वीडियो चाहिए तब त के लिए अपनी सिहत का द्यान रखें stay safe bye guys thanks for watching